किसना भाईया, इनका पिलोग्राम तो फिट हो गया, अब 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 धनराज की पारी है, धनराज सेड धनराज, बोलो चूब, बोलो, आपके पास एक कोठी है, स्वर्ग नाव की, मैं उसे खरीदना चाहता हूँ, मगर मैं उसे बेचना नहीं चाहता, सोच लिजे मूं मांगी किमत दूँगा, मैं फिर भी तैयार नहीं, पचास में भी नहीं, अरे बचपन में भी नहीं, सा अतर में, आप कौन साब बोले है, असे, अखिर इस कोठी में ऐसा है क्या, मैं ना पतल भी की, नबे, ठेरिये, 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 आप इतनी जीत करने हैं तो मैं आपका दिल तोड़ू का नहीं, मगर एक बात पुछूँगा, मैं, आप कहीं मजाग तो नहीं कर ठीक है, ठीक है, अब मेरे घर पर रुपया लेकर आजएए, मैं सब काख़ात त्यार करवा तो, ओके, काख़ात मैं त्यार करवा चुका हूँ, आपको सिर्फ दस्तकत करना है, मेरे आदमी नबे लाक लेकर भार खड़ा है, जाकर दर्वाजा दो खुछ, ओके, काम करिया, आदमी की आवकात का अंदाज़ा है, धनराज. मैं जानता हूँ कौन कहां आकर तूट सकता है यह लिजी हमारे गुजराती में एक कहावत है कि जो आत्म की बात समझ में ना आए उसके दख कभी सौधा नहीं करना चाहिए लेकिन मुझे आपकी बात समझ में आती है इसके लिए मैं आपके दख सौधा करूँगा क्योंकि इसमें मेरा फाइदा है एक बात मुझे बताईए आपके बाई साफ जमीन के भाव को आस्मान तब पहुंचाना चाहते हैं क्या जी नहीं उनका पिरोग्राम थोड़ा उल्टा है वो आस्मान पे बैठे हुए कुछ लोगों को जमीन पे लाना चाहते है झाहते झाहते है तुछ आस करूनकि बंछेँ तो जाए ऐम कि जमीन नीओंके बुदर्णी ऑटनी अपक घ्रिक शड़िव्राम थीश्का रहते है सवे सब्सक्रर को ज inviदां समनी टक बंछाब्स आपकी फेक्टरी में आग लगए है या विवक खेड़ें में आ है कून मुझधा्य तूम, थें कानिकाइगाइग है ए एक कानिकाइग अए कानिकाइग है क בחб